दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आईआरएफसी इस स्टॉक को एक एग्जाम्पल के तौर पे रख रहे हैं ताकि आपको जो है share bazaar में अच्छे Stocks चुनने की समझदारी पैदा हो, या कोई ऐसा स्टॉक भाग गया है और उसमें आप लालच भरी निगाहों से आकर्षित हो रहे हैं तो वहाँ पे थोड़ा सावधानी बरतें। उन सारी चीज़ों पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। आईआरएफसी पे इसलिए हम चर्चा कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आए हैं। किस प्रकार के कमेंट्स हैं? कुछ ने कहा है कि सर हमारे पास आईआरएफसी के स्टॉक से हम क्या करें, हमें लाभ हो रहा है। कुछ लोगों ने कहा है कि क्या हम नई बाइंग कर सकते हैं। कुछ लोगों ने हैवी क्वांटिटी ले रखी है जो डिविडेंड को लेकर फोकस कर रहे हैं। तो उन समस्याओं का भी निवारण इस वीडियो में आपको मिलेगा, मैं बताऊंगा। लेकिन एक जो समझदारी पैदा करनी है एक निवेशक के तौर पे कि गलतियां हम कहाँ करते हैं, उससे हम बचें। तो सबसे पहले मैं एग्जाम्पल सहित बात करता हूं जब भी करता हूं, ताकि आपको भली भांति मालूम पड़े, कोई कह ना सके कि सर अब आज आप बता रहे हैं, पहले क्यों नहीं बताया। इस कंपनी की जब लिस्टिंग हुई थी तब हमने वीडियो बनाया, आईआरएफसी स्टॉक बूंद बूंद से घड़ा ही नहीं तालाब भी भर जाता है। बहुत सारे वीडियोस बनाए, हर तीन महीने में जब भी नतीजे आते थे हम अपडेट करते थे। और देखिए तीन वर्ष पहले, ठीक है, ये वीडियो बनाया, स्टॉक प्राइस क्या था, बाईस रुपया, ठीक है, मार्केट कैपिटलाइजेशन अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास, डिविडेंड यील्ड 4.74 यानी कि 5% के आसपास पकड़ के चलिए, डिविडेंड यील्ड निकल के आ रहा है तीन वर्ष पूर्व। फिर ठीक एक साल पहले हमने वीडियो बनाया, मतलब जो एक साल पहले हमने वीडियो बनाया था जब ये भागा नहीं था, जब भाग गया तो हमने वीडियो बनाना बंद कर दिया ताकि हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं, दर्शक हैं, उनको नुकसान ना हो। अब देखिए छब्बीस रुपये पचहत्तर पैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक साल पहले जब से भागना शुरू हुआ उसके ठीक पहले उन्नीस रुपये से लेके छब्बीस रुपये के मध्य में बहुत बारी ऊपर नीचे आया है। तो इस पे तो हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, आपके समक्ष हमने प्रमाण भी रख रहे हैं। और ये वाला वीडियो जिन्होंने नहीं देखा ज़रूर देखिएगा, हम कार्ड्स पे लिंक भी दे देंगे, ये भी आईआरएफसी का ही था, तो आपको कुछ नई, कुछ नए स्टॉक सिलेक्शन में आपको मदद मिलेगी। आज जो इसका स्टॉक प्राइस है 176 का, जब आज वीडियो बन रहा है करीब 18 जून को साढ़े ग्यारह बजे के आसपास, और यदि आप देखेंगे जो हाई बना चुका है लाइफ टाइम वो है 200 का, यानी 200 का। 200 का इस्तेमाल करेंगे। कुछ बेसिक चीज़ें बता दें, जैसे कि प्राइस टू बुक वैल्यू आप देख रहे हैं 4.68 है। कभी बुक वैल्यू से नीचे स्टॉक प्राइस ट्रेड किया करता था। कैसे, ये देखिए, बुक वैल्यू इसकी आपको तेईस रुपये नज़र आ रही है और इस करंट प्राइस आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे तीन वर्ष पूर्व वाले वीडियो में बाईस रुपया। तो सोचिए कि कंपनी में कोई ऐसा बुक वैल्यू बढ़ गई है या अर्निंग पर शेयर बढ़ गया, ऐसा कोई बहुत कुछ बड़ा नहीं हो गया है, सिर्फ स्टॉक प्राइस या प्रीमियम भागा है, आप ये कह सकते हैं।
आज मार्केट कैपिटलाइजेशन हो चुकी है दो लाख तीस हजार करोड़ की, 10 की फेस वैल्यू अभी भी है। अब ये मैं सब क्यों बता रहा हूँ, अभी आपको आगे प्रॉपर पता चल जाएगा। लिस्ट हुआ फरवरी में 2021 में, 2021, 22 और 23 का फरवरी, ये दो वर्ष आप पकड़ लीजिए। दो वर्ष में करीब छब्बीस रुपए से लेके, या आप ढाई साल भी पकड़ सकते हैं, तो यानी कि ये उन्नीस रुपए से लेके छब्बीस रुपए के मध्य ट्रेड होता रहा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अभी जून के आसपास फिर तेज़ी देखने को मिली और लगातार एक साल, डेढ़ साल में, सवा साल में इसने भयानक रिटर्न बना के दिए हैं। अब समझदारी के तौर पे यदि हम देखें कि किसी ने, जब हमने वीडियो बनाया था कि बूंद बूंद से घड़ा ही नहीं तालाब भी भर जाता है, तो हमने इस वीडियो में जिक्र किया था कि यदि आप एसआईपी करते हैं किसी स्टॉक में या महीने का कुछ कुछ लेते जाते हैं, डिविडेंड को लेकर हमने वीडियो बनाया था। आईआरएफसी में चमत्कार क्या हुआ, आईआरएफसी नहीं सारी पीएसयूज कंपनी में चमत्कार हुआ। तो अगर मान लीजिए किसी ने दस हज़ार रुपये, ये हम क्यों बता रहे हैं, देखिए हम डेटा एनालिसिस करते हैं। जब भी हम कोई स्टॉक पे या कुछ ऐसे हम मिस कर जाते हैं या हमें लगता है कि ऐसे इसने कैसे परफॉर्म किया, ये कैसे हो गया, हमारे साथ क्यों नहीं हुआ, हमें लाभ क्यों नहीं मिला, तो इन चीज़ों से हमें सबक सीखना चाहिए, डेटा एनालिसिस करना चाहिए, अपनी भूल को सुधारना चाहिए। इन सब से दिमाग को उलझाने वाली जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इससे आपका दिमाग पारंगत होगा और कोई भी नया स्टॉक खरीदेंगे, डिसीजन लेने में आपको हेल्प होगी, किस तरीके से उसका रख रखाव करना है उसमें भी आपकी समझदारी बढ़ेगी। तो दस हज़ार रुपये की मान लीजिए किसी ने एसआईपी शुरू की, जब हमने वीडियो बनाया कि बूंद बूंद करके जोड़ते रहिए, दस हज़ार एक मामूली सी रकम होती है, बहुत बड़ी रकम नहीं है। मान लीजिए कि आप अपना एक पोर्टफोलियो बना के रखें तो उनमें किसी स्टॉक में आप भर रहे हैं, आपको लगता है कि मुझे डिविडेंड से अच्छा फ़ायदा मिलेगा भविष्य में, और दो साल में करीब चौबीस महीने में आप देखेंगे, चौबीस मंथ्स में करीब आप ढाई लाख रुपए निवेश कर चुके हैं प्रति माह दस हज़ार रुपये, और दस हज़ार रुपये क्वांटिटीज़ इकट्ठी कर चुके हैं। यदि आप एक एवरेज प्राइस पकड़ेंगे उन्नीस से लेकर छब्बीस रुपए के मध्य में, तो हर प्राइस में आपने खरीदारी की, तो समझिए कि आपने करीब करीब तो चौबीस रुपए भी यदि हम एवरेज प्राइस पकड़ते हैं तो दस हज़ार शेयर्स की कीमत हो जाती है दो लाख चालीस हज़ार। अब आज की डेट में देखें, मान लीजिए जब इसने दो सौ रुपये का हाई बनाया, क्योंकि हाई के पास से भी ट्रेड हो रहा है, कभी ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है, तो करीब जिस इंसान ने एसआईपी शुरू की छब्बीस रुपए तक और उन्नीस से लेके इस बीच में दो साल में ही उसने एक साम्राज्य खड़ा कर लिया दस हज़ार शेयर्स का, और उन दस हज़ार की वैल्यू तब हो गई जब 200 पे टच किया था 20 लाख रुपए। सोचिए कहाँ 26 रुपए, कहाँ 200 रुपए स्टॉक प्राइस, तो काफ़ी यहाँ पे लंबा गेन मिला। लेकिन यहीं पे बात खत्म नहीं हो जाती। समझने वाली बात है कि पोर्टफोलियो में आपके 5-6 Stocks हैं, 10 Stocks हैं, 15 Stocks हैं, किसी एक स्टॉक पे आप फोकस कर रहे हैं, तो सोचिए कि एक स्टॉक की कीमत करीब वैल्यू जो निकल के आ रही 20 लाख हो गई है, और इस 20 लाख रुपए को सिर्फ 5 गुना होना है, 5 टाइम्स, तो ये करीब 1 करोड़ की वैल्यू बन सकती है। अब है क्या कि जिनके पास आईआरएफसी है, देखिए 3 प्रकार के लोग हैं। जो लोग डिविडेंड को लेके जोड़ के रखे हैं वो तो बने रहें, बिल्कुल भी बेचे नहीं, आपको डिविडेंड भविष्य में भी मिलता रहेगा, स्टॉक प्राइस गिरा तो भी मिलता रहेगा, लेकिन गिरने का सवाल पैदा नहीं है। रेलवे में अभी बहुत बड़ा काम होना बाकी है। जो लोग सोच रहे हैं कि इस स्टॉक ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है, 25 रुपए से सीधे 200 रुपए हो गया है, हम क्यों ना खरीदें, मैं उनके लिए बता दूं, ये मेरा ऐसा व्यक्तिगत विचार है, मेरा मानना है कि जो ट्रेन छूट चुकी है उसके पीछे भागने की बजाय, क्योंकि समझिए share bazaar में बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत सारी कंपनियां नई लिस्टेड हो रही हैं, भले पीएसयू नहीं प्राइवेट भी अच्छी कंपनियां लिस्ट हो रही हैं, समय समय पे हम उन पर जिक्र भी करते हैं, या ऑलरेडी बढ़िया कंपनी है जो सस्ते वैल्यूएशन पे हैं, प्राइस पे गिरी पड़ी हैं, जो नहीं भाग पाई हैं कई कारणों की वजह से। तो मान लीजिए अगर ये 200 रुपए वाला जब 400 का होगा तब जाके जो आज खरीद रहा है शख्स उसका पैसा डबल होगा। ठीक है, इतना महंगा आप, इतना महंगा आप खरीद रहे हैं 200 रुपए, एक फिगर में हम पकड़ लेते हैं, इसका स्टॉक प्राइस एग्जैक्टली 176 है, लेकिन समझदारी के लिए, कैलकुलेशन के लिए। लेकिन जिस इंसान ने 26 रुपए पे खरीद के रखा हुआ है, 24 रुपए पे खरीद के रखा हुआ है, उसका पैसा कितने गुना हो गया ये आप कैलकुलेट कीजिए। यही एक समझदारी का परिचय होता है कि जितने कम प्राइस पे, सही वैल्यूएशन पे, सस्ते वैल्यूएशन पे लिया गया स्टॉक, वो आपको जितना बेनिफिट देगा, न कि जब बहुत भाग चुका है वहां पे लेंगे तो खतरा भी है। खतरा क्या है, मान लीजिए किसी प्रकार की गवर्नमेंट को लेकर परेशानी आती है, कुछ इश्यूज हो जाते हैं और डर का माहौल तो वैसा ही, जैसे आप टीवी खोलेंगे, कोई भी न्यूज़ चैनल खोलेंगे तो आपको यही पता लगता है कि फला सहयोगी जो राजनीतिक पार्टी है वो इस चीज़ की डिमांड कर रही है, क्योंकि पूर्ण बहुमत यहाँ पे नहीं है। तो एक डर का माहौल तो है पॉलिटिक्स में। तो उस वजह से जो पीएसयूज कंपनी है या पर्टिकुलर गवर्नमेंट के द्वारा जिनमें फोकस किया गया है, वहाँ पे थोड़ा सा स्थिति डामाडोल सी रहती है। तो जिन्होंने नीचे के लेवल पे लिया है कि आप उन कंपनियों पे फोकस करें जो लोग फ्रेश बाइंग की ओर सोच रहे हैं, आईआरएफसी में ना जाके, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या मिलेगा। पौने दो लाख करोड़ के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है, डबल होने में चार लाख करोड़ क्या बजाज फाइनेंस ऑफकोर्स पहुंच सकती है, गवर्नमेंट कुछ भी कर सकती है, गवर्नमेंट तो एलआईसी को भी डबल करवा सकती है। लेकिन क्या एक निवेशक के तौर पे, वैल्यूएशन के तौर पे हमें इस तरीके की कंपनियों का चयन करना चाहिए? इतनी भागी, इतनी महंगी, मैं आपको डरा नहीं रहा हूं। बहुत सारी ऐसी और भी कंपनियां हैं जहां पे आप देखें कि कौन सी कंपनी है जो लिस्ट हुई है, भले ही प्राइवेट कंपनी हो, अच्छे बिजनेस वाले हो, सही वैल्यूएशन पे यदि मिल रही है, अच्छा बिजनेस है, तो उसमें पोटेंशियल आपको ज़्यादा रहेगा, उसके चांसेस रॉकेट बनने के ज़्यादा हैं, ना कि जो ऑलरेडी रॉकेट बन चुका है। तो ये तो रहा दूसरे नंबर वाले बात। तीसरे, जिनके पास कम क्वांटिटीज़ है, कुछ लोग पूछते हैं कि सर हमने चार हज़ार पाँच हज़ार क्वांटिटीज़ ली थी, हमारा जो है कई गुना हो चुका है, हम क्या करें? तो देखिए, बिल्कुल आप चाहें तो जो आपका मूल है, जो कॉस्टिंग लगी है, जो कॉस्टिंग लगी उसको आप निकाल लें, किसी अच्छी कंपनी में फोकस करें, जो प्रॉफिट है उसे ढेर सारा पड़ा रहने दें, डिविडेंड भी खाते रहें, डिविडेंड वगैरह भी देती रहेगी, क्योंकि आपकी छोटी प्राइस की बाइंग है तो आप भी निश्चिंत हो जाएं कि यदि गिरावट भी होती है तो भी कोई इशू नहीं। हालांकि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है गिरावट का, लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि दोनों साइड में कि गिर भी सकता है क्या, तो उतना ज़्यादा उन लोगों को लॉस नहीं है जो बहुत छोटी प्राइस पे लिए हैं, क्योंकि वहां तक नहीं पहुंचेगा। लेकिन ऊपर कितना जा सकता है ये अब अर्निंग्स को देख के लोग खरीदारी करेंगे, क्योंकि अर्निंग्स तो कई गुना नहीं हो गई हैं, अर्निंग तो सात आठ गुना नहीं हो गए हैं, ईपीएस तो वही है, देखते हैं क्या ईपीएस है। ईपीएस तो चार रुपये इक्यानवे पैसे ही नज़र आ रहा है, है ना। Price to book value four point six eight, जबकि बुक वैल्यू कभी, बुक वैल्यू से स्टॉक प्राइस कभी नीचे जो है ट्रेड किया करता था। पी रेशियो इसका जो है थर्टी फाइव का नज़र आ रहा है, जबकि एक समय पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो कभी दो चार का हुआ करता था। तो सोचिए आप, पीएसयू कंपनीज ये हैं तो कमाई है, आगे फ्यूचर बहुत ब्राइट है, लेकिन पीएसयू कंपनीज में उतना कोई तवज्जो नहीं देता था बहुत सारे। लेकिन जिन्होंने धीरे-धीरे करके बूंद-बूंद करके जोड़ा है उनको मिला है। तो आप भी यदि आप बूंद-बूंद करके जोड़ना चाहते हैं, भरना चाहते हैं, तो कुछ वैसी कंपनियों को लें जो अभी तक नहीं भागी हैं, जिनमें बहुत संभावनाएं हैं। खासकर एक अच्छे निवेशक के तौर पे, ना कि आप पीएसयू कंपनीज में जाएं, पीएसयू कंपनीज में ऑफकोर्स जाएं, लेकिन सबके लिए बात लागू नहीं होती। बहुत सारे ऐसे निवेशक होते हैं जो बड़ी पूंजी लेके बैठते हैं और वो बीस तीस परसेंट भी कमा लेते हैं, वो दैट इज़ डिफरेंट थिंग, वो एक शॉर्ट टर्म पोजीशन लेके बड़ा पैसा कमा लेते हैं। लेकिन एक रिटेल निवेशक जो चाहता है कि पाँच से दस साल तक होल्ड कर सके, तो वो एक कुछ छोटी कंपनियों में पोटेंशियल देखे। छोटी कंपनियों इन द सेंस छोटी प्राइस का नहीं, मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात कर रहे हैं। देखिए आज ये करीब ढाई लाख करोड़ के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है, वहीं पे तीन साल पहले मात्र जो है आपको यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल दिखाई दे रही है। तो ये आज का वीडियो जो हमने आपके समक्ष रखा पूरी तरीके से एजुकेशनल पर्पस से, ताकि आप समझ सकें कि भविष्य में यदि कोई कंपनी लेने जा रहे हैं तो उसका बिजनेस किस प्रकार से है, क्या अर्निंग्स हैं, क्या उसमें संभावनाएं हैं, इन सब बातों को आपका ध्यान रखना पड़ेगा, तब जाके आप बड़ा पैसा बना लेते हैं। कभी-कभी कुछ कंपनियां आप लेते हैं और इत्तेफाक से फिर स्टॉक इतना बड़ा बन जाता है, जैसे ये बन गया तो बड़ी अमाउंट बन जाती है, और उस बड़ी अमाउंट को यदि सही समय पे निकाल के 20 लाख रुपए को किसी ऐसे पोटेंशियल भरे कंपनी में लगा देते हैं जिनमें लगता है कि अब ये 4-5 गुना हो सकती है, तो अपने 10-15 जो आपके पोर्टफोलियो में Stocks उनमें से किसी एक स्टॉक को यदि किसी ऐसी कंपनी में भी लगाते हैं, बड़ी अमाउंट का यदि बन गया है जो 4-5 गुना हो सकता है। अब यही रिसर्च करनी, यही ध्यान देना है कि 5 सालों में ऐसी कौन सी कंपनी है जो 5 गुना हो सकती है, ये किसी को नहीं पता होता। लेकिन आप बिजनेस तो देखते ही हैं, फाइनेंशियल तो देखते ही हैं, तो वहाँ पे देखा करिए कि साल दर साल कौन सी कंपनी जो है अच्छे नंबर पेश कर रही है, किसमें ग्रोथ है। भले ही 1-2 साल 3 साल से स्टॉक मार्केट में कुछ अच्छी कंपनियां परफॉर्म नहीं कर रही हैं, छोटे मार्केट कैपिटलाइजेशन की यदि उनकी अर्निंग्स आ रही हैं, हर तीसरे साल में डबल हो रही हैं, चौथे साल में डबल हो रही हैं, तो सोचिए कि आज नहीं तो कल भयानक उनमें पैसा बनेगा। और यही पेशेंस के साथ बने रहिए एक लॉन्ग टर्म के लिए, इसी तरीके से पैसा बनाते रहें। Thanks for watching this video. कोई सुझाव तो ज़रूर उनको कमेंट बॉक्स में आप रखिएगा।